नमस्कार दोस्तों, NK monitor चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। प्रस्तुत है chanakya neeti के आधुनिक रूपांतरण की एक और वीडियो। chanakya neeti को पूरी तरह और अच्छे से समझने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें, क्योंकि अधूरा ज्ञान हमेशा घातक होता है। दोस्तों, ये चार चीजें कभी किसी को उधार नहीं देनी चाहिए। शास्त्रों में बताया गया है कि इससे घर में कंगाली आती है। कौन सी हैं वो चार चीजें, आइए जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से। दोस्तों, हमारे वेद और शास्त्रों में कुछ ऐसी बातें बताई गई हैं जो सांसारिक जीवन जी रहे लोगों के लिए जानना बहुत जरूरी है। ये तो आप जानते ही होंगे कि कोई भी व्यक्ति सांसारिक मोह माया को छोड़कर जब इस संसार से चला जाता है तो उसकी पार्थिव देह के साथ उससे जुड़ी कई वस्तुओं को दूर करने की परंपरा है। या तो इन वस्तुओं को दान दे दिया जाता है या फिर इन्हें नष्ट कर दिया जाता है। लेकिन क्या आप खुद से जुड़ी चीजों का जीते जी दान कर सकते हैं? दोस्तों, कुछ चीजें जिनका आप प्रयोग करते आ रहे हैं उनका दान देना घर में दरिद्रता को दावत देने जैसा होता है। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको उन चीजों के बारे में बताएंगे जिनका दान देना प्रतिबंधित है। दोस्तों, कृपया आप सबसे पहले तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि बाद में आप वीडियो की भावनाओं में खो जाएंगे और वीडियो को लाइक करना भूल जाएंगे। और रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए। अब चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। नंबर एक, घड़ी। दोस्तों, घड़ी समय बताती है, अच्छा हो या बुरा ये आपकी परिस्थिति तय करती है। लेकिन घड़ी जिस भी व्यक्ति की है उस पर उसका पूरा असर पड़ता है। किसी और की घड़ी को कलाई पर बांधकर आपकी प्रोफेशनल जिंदगी में समस्या आ सकती है। हाथों में घड़ी बांधने से आपको बड़ा आर्थिक नुकसान हो सकता है। यदि आप अपनी घड़ी किसी को उधार देते हैं तो ये आपके लिए नुकसानदायक हो सकता है। नंबर दो, पैसे उधार देना। दोस्तों, शास्त्रों में धन को मनुष्य का सबसे बड़ा शत्रु बताया गया है। वो इसलिए क्योंकि धन सभी दुष्कर्मों की उत्पत्ति है। ये किसी को अपना नहीं बनाने देता। खास तौर से रिश्तेदारों में धन का लेन देन नहीं करना चाहिए। धन आपसी प्रेम को खत्म करता है। कई घरों में धन ही मनुष्य की मुख्य मुसीबत की जड़ मानी जाती है। भाई भाई में झगड़े, दोस्ती, रिश्ते नातेदारी में क्लेश केवल इस धन के कारण होते हैं।
नंबर तीन, सगाई की अंगूठी। दोस्तों, ये एक ऐसी चीज है जो हर लड़की अपने होने वाले पति या फिर अपने प्रेमी से चाहती है। दोस्तों, प्रेम का ये तोहफा उसके लिए सबसे खास होता है, लेकिन आपके बस में जितना हो उतना ही करें। चादर से बाहर पैर फैलाना समझदारी नहीं बल्कि बेवकूफ़ी होती है। अपनी पत्नी के लिए वही खरीदें जो आपकी लिमिट में हो। लिमिट से बाहर खर्च यानी उधार आपके लिए मुश्किल खड़ी कर सकता है। नंबर चार, पेन, पेंसिल और कलम। दोस्तों, कहते हैं हमारे कर्मों को यमराज के यहाँ चित्रगुप्त लिख रहे हैं। जीवन में भी कलम यानी पेन की बड़ी महत्व है। अपना कलम किसी से बांटना या फिर किसी से उधार लेना आर्थिक परेशानियों को न्योता देने जैसा है। इसलिए कभी किसी का पेन ना तो लें और ना ही किसी को अपना पेन बांटें। दोस्तों, आज का वीडियो बस यहीं तक। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि इन फ्यूचर हमारी सभी वीडियोस को आप आसानी से देख सकें। मैं मिलता हूं आपसे एक ऐसी ही इंटरेस्टिंग इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।